दिल्ली की कतिच शराब गोचाला मामले में सीय मरवंद केजरिवाल को 15 अपरेल तक के लिए तियार जेल बेजिया गया है कलीडी ने उन्हें राउ जवन्यू कोर्ट में पेश किया था जाच अजिंसी ने कोर्ट से केजरिवाल की 14 दिनों की नयाई किरासत मांगी जिसे कोर्ट ने सुईकार भी कर लिया इसी जेल में शराब नीती केस में आरोपी मरीश से सो दिया संजे सिंग अलग-अलग सेल में बंद रहे हैं केक कविता भी महिला सेल नमर 6 में रखी गई है केजरिवाल की गिरबतारी के खिलाफ याजिका पर दिल्ली आईकोच में 3 अप्रेल को सुनवाई होनी है यह बड़ी खबर इस वक्त की अप्तियार जेल की बैरक नमर 2 में अरविंद केजरिवाल इस वक्त मौझूद है तो बड़ी खबर इस वक्त की जो भी वहां का मैनुवल है उसी के इसाब से सुविदाय अरविंद केजरिवाल को दी जाएंगी अलंकि घर का खाना पीना उन्हें महिया कराने के बारे में कहा गया है उन्हें शुगर की प्रॉब्लम है तो उसले आज से भी जो मेडिकल उन्हें सुविदाय मौईया कराई जानी है उन्हें सभी का खयाल रखा गया है तो शराव को चला मामने में तिहार में अरविंद केजरिवाल के अलावा अभी कौन-कौन से आमागभी पाठी के नेता मौजूद है वो भी हम आपको दिखा रहे है मनीश से सोधिया जेल नमबर एक में संजे सिंग जेल नमबर पाँच में बैरक में केजरिवाल को रखा गया है वो 14 फीट लंबा है 8 फीट चौड़ा है इसमें एक टीवी लगा हुआ है सीमेंज का उंचा चबुटरा बना हुआ है बैरक के बाढ़ चार सुरक्षा कर्मी हर वक्त यहां पर मौजूद रहेंगे तो बड़ी खबर आपको बता रहें जेल नमबर दो में केजरिवाल को शिफ्ट किया गया है हलकि इस जेल नमबर दो में अरबिंद केजरिवाल को अकेले रखा गया है तो पहली रात त्यार के अंदर अरबिंद केजरिवाल की कली कटी है 14 फीट लंबा, 8 फीट चोड़ा उनका बेरक है एक टीवी की सुविदा इसमें मौया कराई गई है सीमेंट का उल्चा चबूतरा बना हुआ है और चार्ज सुरक्षा कर्मी इसी बेरक के बाहर हर वक्त मौझूद रहेंगे गैंक्स्टेप मुक्तार अंसारी से जुड़ी वे इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता दे मुक्तार अंसारी की मौत के बाद बांदा जेल अधीक्षा को फोन पर जान से बानने की दम की दी गई है और इसके बाद से विबाग में हरकंप मचा हुआ है बांदा जेल अधीक्षाक ने मामले में बांदा कोतवाली में केस भी दच करा दिया है इसके बाद उस फोन कॉल को ट्रेस करने की कोशिश की जा रही है आपको बता दें कि बांदा जेल में बंद रहने के दौरान मुक्तार अंसारी की दिल की धणकन रुकने से 28 मार्च को मौता हो गई थी हार्ट अटेक उन्हें आया था और उसी के बाद किसी अग्यात रक्ती ने बांदा जेल अधीक्षाक बिरेश राच शर्मा को फोन कर उन्हें जान से मानने की दम की दिया में बंद रहे प्रोवांचल के माफिया डौन मुक्तार अंसारी की हार्ट अटेक से मौत के बाद बांदा जेल के जेल अधीक्षाक को जान से मानने की धम की मिली है बीते 28 मार्च को जेल में बंद माफिया डौन मुक्तार अंसारी की हालत बिगड़ गई थी जिसके बाद उसे इलाज के लिए बांदा मेटकल कालिज में भर्ती कराया गया था जहां उसकी मौत हो गई थी जिसके बाद उसी राद बांदा जेल के जेल अधिच्चक विरेश राज सर्मा के पास लैंड नमबर से एक अग्यात खालार का फोन आता है जिसमें उसे ठोक देने की धम की देता है 14 सिकन के इस काल में जेल अधिच्चक को ठोक देने और उसके साथ अभावता पुर्वा के बात की है जिसके बाद जेल परशासन में हरकम मत गया है पीड जेल अधिच्चक ने अपने उच अधिकारियों को इसकी सूचना दी जिसके बाद बांदा कुटवाली में अग्यात खालार के खिलाफ मुकदमा रच कर दिया है जिसके बाद पुलिस की कई टीम उचे कालर आईडी को सर्च करने पर जोटी हुई है लेकिन दो दिन से ज़्यादा का समय बीट गया है अभी तक उस नंबर को पुलिस ट्रेस नहीं कर पाई है जिससे इस घटना के बाद जो जेल के अधिकाली है हुआ है दरेसा में हुए है और कैमरे के सामने कुछ भी बोलने से मना कर रहे हैं वाना से अफले सुनका न्यू जटीन अगली बड़ी खबर राजस्तान से आपको बताए जहाँ पर अंगों के प्रत्यारोपण से जुड़ी विसवक्त की बहुत बड़ी खबर है राजस्तान की ब्रेश्टाचार निरोदक ब्यूरो ने फर्जी अंग प्रत्यारोपण का परदापाश किया है A.C.B. ने इस मामले में जैपुर के सबसे बड़े अस्पताल S.M.S. के दो कर्मचारियों को गरफतार भी किया है उनके पास से तीन फर्जी अनोसी बरामत की गई है इसमें अधिकारियों के फर्जी दसखत मिले हैं अब आरोफी है कि पकड़े गए आरोफी अंग प्रत्यारोपण के लिए लगने वाले अनोसी को फर्जी तरीके से बनाते थे जाच के दोरान आरोफी कर्मचारियों से संबंदत विबाग से विदेशों से जुड़े वे कई लोगों की फाइल भी मिली है इसी से माना जा रहा है कि फर्जी अंग प्रत्यारोपण के तार विदेशों तक जुड़े हो सकते हैं पहली बैठक रिपोर्ट के मुताबिक 26 जूम 1974 को कोलंबो में और दूसरी बैठक दिल्ली में हुई थी जो 28 जूम 1974 में हुई थी और दोनों बैठकों के बाद ये वैसला किया गया था कि कच्चा थी वो दूइब श्रीलंका को सौंप दिया जाए लेकिन कॉंग्रेस ने इन आरोपों का कनेक्शन चुनाव से जोड़ दिया कॉंग्रेस भले ही कच्चा थी वो दूइब के मामले को चुनावी मुद्दा बताए लेकिन प्रधान मंत्री ये मुद्दा पहले भी उठा चुके हैं भारत के तमिलनाड और श्रीलंका के बीच बड़ा समुद्री इलाका है और हिंद महासागर के इसी समुद्री इलाके को पाक स्ट्रेट कहते हैं तमिलनाड और शिलंका के बीच के समुद्री इलाके का ये नाम अंग्रेज गवरनर रॉबर्ट पाक के नाम पर रखा गया था। वो 1755 से 1763 के बीच मजरास फ्रांट के गवरनर थे। पाक स्रेट में कई दूइब हैं और कच्चा तिवू दूइब उन्ही में एक हैं ये दूइब बंगाल की खाड़ी और अरब सागर को जोड़ता है और करीब 285 एकड़ में फैला है इस दूइब की भारत के नामेश्वरम से दूरी करीब 19 किलोमीटर है और शिलंका के जाफन आने के बाद ये मड्रास प्रिसिदेंसी यानि भारत का हिस्सा बन गया था और 1947 में जब भारत आजाद हुआ था तो सरकारी दस्तावेजों में इसे भारत का हिस्सा बताया गया था लेकिन उस वक्द भी श्रीलंका इस पर अपना अधिकार जता था और कच्च्चत ही उग कामले को खास तवज्जों नहीं दी थी और इसके कुछ साल बाद 1974 में इंदरा गांधी ने ये द्वीप शिलंका को दे दिया था आटियाई से मिली जानकारी के मुताबिक तमिलनाड के तबके मुख्यमंत्री एम करोना निधी को जब ये जानकारी दी गई थी तो उनसे ब अखमून कर मान लिया था और भारत के एक ग्वीप को शिलंका को दे दिया था यही नहीं 2014 में इस मुद्धे पर सुप्रीम कोर्ट में बहस भी हुई थी और बहस में कहा गया था कि अगर भारत झाले धुद्द्द्ध में बहस भी हुई आज सकते के ऐसी को शिलंक आ यह को दिम ह्दाओराला र पिलेक साल को, थश्यू जिल गप। झाल झाल